सवी करने वाली है सबको इंप्रेस इस पार सुरेखा ही नहीं बलकि इशान और अनवी भी होने वाले हैं खुश बल आपको बता दें स्टार प्लस के सीडियल गुमे किसी के प्यार में के आने वाले ट्रैक में आप देखेंगे कैसे अनवी की खूप सूर्ती को सवी निखारने वाली है सवी उसकी साइट से कुछ ऐसा करेगी जिसके बाद सुरेखा इशान सबके सब खुश हो जाएंगे इतना ही नहीं सवी जो है सुरेखा को भी एक ऐसा आइडिया देने वाली है जिससे चिन में सुरेखा को प्यार करने लगे चोली बताते हैं सवी ने इतना सब कुछ अकेले कैसे किया जैसा कि आप देख सकते हैं कि किचन में सुरेखा परिशान है वो सोच रही है कि आखे वो अपने बेटे की नफरत को खत्म कैसे करें वहीं पर सवी पहुच जाती है सवी अपनी बच्पन की बातें बताती है कि कैसे वो भी अपनी आई से नाराज हो जाती थी वो जिद्धी थी लेकिन फिर भी उसकी आई उसे मना लेती थी क्योंकि सवी के आई के पास कुछ ऐसा होता था जो उसको पता था कि जिस्ते सवी ठीक हो जाएगी अब यही बातें जो है सुरेखा के दिल में बैठ जाती है अब सुरेखा जो है चिनमे के लिए अच्छा अच्छा खाना बना रही है आप देख सकते हैं सब के सब टेबल पर खाने के लिए बैठे हुए हैं जहां पर सवी अब अन्वी के साथ बैठी है और अन्वी अपने स्क्रिप्ट बताती है वो बताती है कि कैसे राम नवी पर वो एक नाटक करवाना चाहती है तो इस पर आप देख सकते हैं कि कैसे सवी जो है वो बहुत खुश है और अन्वी की इन चीज़ों को सब के सामने निखाती है अब वहीं पर रिवा घडीव है जहां रिवा अपना आइदियों देती है इशान खुश हो जाता है लेकिन तब नीशी नीशी वहाँ कहता है कि नहीं छोड़ो इतन सब में नाटक कैसे होगा तो वही कहती है कि अम्वी के पास पूरी स्क्रिप्ट तयार है के के तो वहीं पर सब अन्वी से की चहरें भी हसी आज जाती है क्योंकि सुरेखर को आप कैसे और और ये तरही प्रीवी संभालने की कोहिश कर रही ए सब नजर आया है अब ये सारी चीज़े हो गई इशान जो है वो भी आइडिया देखकर खोश हो जाता है लेकिन इसी बीच रीवा जो है वो तो इशान को लेकर सपने सजाने लगती है लेकिन रीवा को ये नहीं पता कि उसके सारे सपने जल्द ही तूटने वाले हैं क्योंकि राम नव्मी पर राम जी और सीतजी के रूप में सभी और इशान नजर आने वाले हैं बहुत सवारी चीज़े होने वाली है कॉमेंट करके अपनी राय बताये का जरूर और इसी तरह की अपडेट के लिए हमारे चानल को जल्दी से सब्सक्राइब करें और अगर आप इस वीडियो को हमारे फेस्बूक पेज पर देख रहे हैं तो इसे भी जल्दी से फॉलो करें